अब आपके सामने सो सब्द प्रतिमिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूं यस स्टार्ट साथ बड़े देशों की सिखर बेठक हर वर्स की भाती कामकाजी और आपसी समझ बढ़ाने वाली है बेठक के बात जारी बयान यह दर्साता है की सिखर बेठक में विश्व की करीब करीब सभी प्रमूक समस्याओं पर विचार हुआ और साथों देशों ने उन समस्याओं पर एकमत होकर अपनी निती इसपस्ट की भले ही आज वेसी समस्याएं नहीं हैं जैसी की कुछ वर्स पूर अंतरास्टी राजनिती के खेमे में बटे होने के समय थी जिन में बड़े ओद्यूगिक राष्टों के लिए एकमत कारेनिती का निर्धारन जरूरी था फिर भी इस परमपरा का निर्वाह करते हुए बिना किसी अपवाद के हर वर्स बड़ी ताकतों की सिखर बेठक का होना बहुत महत्पूर्ण है इसका एक कारण इन बेठकों में आर्थिक मुद्धों को प्रात्मित्ता दिया जाना है इससे इन देशों को अपनी नितियों के समन्वई और आपसी समझ का दाईरा बढ़ाने का अउसर मिलता है आर्थिक हितों को लेकर समय बद्ध होने के जो भी अन्य प्रयास हुए हैं उनमें कोई एसा नियमित नहीं हो पाया है बड़े ओध्योगिक राष्ट्रों की सिखर बेठक में आर्थिक मुद्धों को प्रमुक्ता दिये जाने के बावजूद कोई उलेकनी सहमती सामने नहीं आई है आप आई है राज्यतिक मुद्धों पर जहां सहमती का कोई अभाव देखने को नहीं मिला आर्थिक मुद्धों पर मतों के टकराव को अती सरलिकरत गोशना के जरिये ढापा गया सिखर बेठक में सामील देशों में से कई मंदी से उबरने का प्रयास कर रहे हैं बेठक के बात जारी बयान में मंदी से उबरने और अर्थ तंत्रों में गती सीलता लाने की बात कही गई है किन्तो उसके लिए किये जाने वाले उपायों का कोई उलेक नहीं है अपने हितों की रक्षा करने और अपने संकट को सुल्जाने के लिए बजन दूसरों पर डालने की कोशिस की गई इस कोशिस का एक प्रमान डालर की विनिमई दर के संकट को सुल्जाने में उदासिंता के रूप में देखने को मिला डालर की विनिमई दर में जबरजस्त कमी से अनेक देशों के समख्ष संकट पेदा हो रहा है फिर भी इस समस्या को सुल्जाने पर कोई सहमती नहीं बन पाई है अमरिका ने तो एसी कोई समस्या होने से ही इनकार कर दिया विनिमई दर की समस्या के बारे में बार बार कई रूपों में सामने आने से यह धारना बल्वती हुई की जिस पकार व्यापार की सर्तों के नियमन के लिए गेट व्यवस्ता है वेसी ही कोई बहुपक्षी व्यवस्ता मोद्री सवालों पर विचार करने के लिए हो लेकिन जब समस्या के अस्तित्व कोई ही नकारा तो समाधान का जिक्र क्यों और केसे हो अलबत्ता अंतरास्टी मुद्राकोस का आकार बढ़ाने का निर्ने किया गया किन्तु उसके प्रभंदक ढाचे को देखते हुए यह कहना कठीन है की विकासिल देशों की और संसाधनों के प्रभाह को बढ़ाने का गोसित लक्ष किस हद तक पूरा हो पाएगा मंदी के दोर से उबरने के एक पक्षी उपायों के कारण अमेरिका का सबसे ज़्यादा लाभ में रहना लाजमी है अमेरिका ने विनीमई दर का सहरा लिया है और जर्मनी में उची ब्याज दरों का इस इस्तती से सरवाधी दुखी जापान अपनी राजनितिक अस्तिर्ता और सिखर बेठक में आये प्रधान मंतरी की अस्वस्तता के चलते असरदार ढंग से अपना पक्ष नहीं रख पाये हैं